कि प्रेदर्सकों नमस्कार मैं आश्रोजा डॉक्टर रभी गुप्ता और स्वागत करता हूं मेरी यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है अश्रोजा डॉक्टर रभी गुप्ता दर्सकों सबसे पहला मैं ये बात बता देता हूं कि आज का हमारा वीडियो जो ये बहुत ही महत्पुर्ण है क्योंकि आज पंद्रा वर्से मैं जोतिस के छेत्र में हूं और मैं ये नहीं चाहता हूं कि जीवन में किसी भी वेक्ति के कोई भी लाइफ में कन्फ्यूजन हूं क्योंकि confusion इंसान को बरबाद कर देता है वो किसी भी छेतर का confusion हो मैं कभी-कभी बहुत ज़्यादा परेसान हो जाता हूँ इस कारण से कि जब किसी की कुडली में देखता हूँ कि अरे इसके कुडली में तो ये रतने क्या है सकता थी इसे ये ग्रो की सान्ती करानी क्या वे सकता थी अज़स्ट उसके वो बिप्रित इड़ातमधारन किये होते हैं अज़स्ट उसके वो बिप्रित पुचा सान्ती करवा बैठे होते हैं ये सभी चीजे देख करके मैं बहुत ही दुखी होता हूँ अंतरा अत्मा से मैं समझ नहीं पाता हूँ कि मैं क्या बोलू, क्या करू क्या वाकई में जोतिस के छेतर में अब ठगी बढ़ गया है कि पहले से लोग ठगते थे क्या वाकई के वाकई जोतिस के छेतर में कुछ ऐसे भी जोतिसा चारे लोग है जो आदा नौलेज ले करके लोगों को अपना ग्यान बाट रहे हैं और लोग उसके चकर में फस रहे हैं क्या वाकई में कुछ ऐसी जो तिसा चारे लोग हैं जिनको ये पता नहीं है कि सामने वाले को उसकी कुंडली के बारे में कम से कब पुन्टा जनकारी दे दे उपाय करना नहीं करना वो उसकी बस की बात है लेकिन मैं देखता हूँ कुछ लोग काफी डरा देते हैं काफी लोग जो है सामने वाले सहम जाते हैं कि चलो मुझे पंडी जी नहीं ये बोला है मेरे गुरुजी नहीं ये बोला है मेरे बाबा नहीं ये बोला है मेरे जोति सचारे नहीं ये बोला है कि मुझे ये उपाय करने से नहीं करोगे तो मर जाओगे नहीं करोगे तो बरवाद हो जाओगे ये सभी चीजों के कारण में बहुत ही ज़्यादा परिसान हो चुका हो जब मैंने यूटूब चैनल बनाया था तो मैंने प्रंट ठाला था कि आपकी जीवन के हर सच्चाई को मैं उजागर करूँगा मैं कभी नहीं चाहूँगा कि आपको जीवन में कुछ भी ऐसे बाते छुपाना जिससे आप जो है जीवन में परसान हो इसलिए अब तक यूटूब चैनल पे तो सिर्फ मैंने ये बताया कि जीवन की कुछ स्थितियां क्या होती है लेकिन अब जो हमारा वीडियो और यूटूब पे बनने वाला है वो बहुत ही पावरफुल वीडियो बनने वाला है क्योंकि अब तक तो जो भी मैंने दिया हो तो सिर्फ एक पिक्चर का टेलर था लेकिन मूवी तो अब स्टार्ट हुआ है ताकि मैं चाहता हो कि हर लोगों को ये जनकारी हो कि आखिर आप है क्या इसलिए आज का मारा वीडियो को टॉपिक है कि विरिस लगनवाले आपके जीवन कैसी होती है आपके कुडलियों में कौन सी ग्रह जो है बहुत अच्छे फल देते हैं साथ में मैं ये भी बताऊंगा कि आपके लिए कौन सरत उप्योकारी होता है जीवन की किन चीजों पर आप सावधानी अगर बरतते हैं तो लाइप में आगे बढ़ेंगे और साथ में मैं ये भी बताऊंगा कि बिरिस लगनवाले आखिर आपकी कुडलियों में कौन कौन से ग्रह जो है कभी-कभी सुब होने के बाद भी असुफल देते हैं मेरा कहने का मतलब ये है कि जोतिस सास्तर में कहा गिया है कि जो भी जोतिस या जो भी विक्ति ये नहीं समझ पाएगा कि लगनी क्या होता है तब तक अन्ये भाव की प्रकस्ठा करना बिकार है यानि भागवान जब किसी इनसान को पिरिथवी पहलाते है तो सबसे पहला उसका सुरवात मरस्तिस्क से करते है यानि कोई बच्चा गर जन में लेता है वो सेंसलेस है, पागल है उसका मरस्तिस्क पुलो रूप से विक्सित नहीं है तो वो जीवन में क्या कर पाएगा वो कुछ नहीं कर पाएगा ऐसे इस हिती में हम लोग क्या कर सकते है ऐसे इस हिती में हम लोग सिर्फ यहीं देखते है कि आखिर इसका भरन बोसन कौन करेगा या पिर ये कितने साल जीएगा क्योंकि जो व्यक्ति के जीवन में उसका मस्तिस्क पुरता काम नहीं करता है जिस व्यक्ति के मानसिक इस्थिती संतुलित नहीं होती है ऐसे व्यक्तियों का मैं नहीं समझता कि कुंडली देखने से कोई फायदा है इसलिए जोतिस शांस्तर में सबसे पहले इंसान का सुरुवात उसके मस्तिस्क से, उसके सौभाव से और उसके नीचर से किया जाता है जिस प्रकार को बच्चा जर्म लेता है तो उसके माता पिता जो है उसे भोजन देते हैं जो ग्यान उनके अंदर नहीत होता है या जो किताबे ग्यान होते हैं वो उनको देते हैं और सिखाते हैं कि ये जीवन में जीने का बुद्धी है इस कलाओ के इस प्रकार से तुम सिख लेकिन माबाब जो है दुनिया में किसी भी बच्चे को नेचर नहीं देते हैं क्योंकि नेचर जो होता है वो भगवान देते है और वो जो नेचर होता है दर्सकों वही इंसान का लगन होता है पहले आप ये समझ ले कि आप क्या है पहले आप ये समझ ले कि आपको जीवन में किस प्रकास से अपने आपको संतुलित करके आगे बढ़ना है तभी जो तिस छेतर के अन्य भावों की प्रकास ठा करनी अच्छी होती है ये एक बहुती महत्पुन बात है कि कुंडली का जो होता है ये पहला हाउस जो होता है ये लगन होता है और यह एक इत्फाक बोले या जो बोले शुरी को जो है इस पृत्वी का सबसे महत्पुन ग्रह माना गया है और कहा जाता है कि अगर सुरी उदय होता है तो सभी जो है जाग जाते हैं यानि सुरी का उदय प्रतिक विक्तियों के लिए और प्रतिक संसार के जिव जन्तों के लिए सुभ होता है अब यहाँ पर मैं बात करना चाहता हूँ कि लगनी ही जो है वो उदय है आपका उदय कैसे हुआ हमारे ब्रह्मांट इतने बड़े है उसके बारा भागों में उसे बाट दिया गया है और बारा भागों के अनुसार जो है इनसान की उत्पति भी होती है यानि पूरे स्रिष्टी में बारा प्रकार के ही लोग है यह बहुत ही मातपुर में आपको जनकारी देना चाहता हूँ इन्ही बारा प्रकार के लोगों में ही जो है आपसी ताल में जीवन की सफलता है परिवारिक और मितरता यानि जीवन के जितने भी संबंध होते हैं यही यही बारा प्रकार के लोगों से जो है अस्थापित होते हैं और उन्हीं बारा प्रकार के लोगों मैंसे मैं आज इस लगन की बात करने वाला हूँ वह बिस लगन यानि बारा भागों का सेकंड चरण जिसे पहला मेश लगन होता है, दूसरा बिस, तिसरा मिथुन में विवय बात करूँगा मैं चाहूँगा कि अनुरोद करूँगा कि आप इस विडियो को पूरा देखे कम से कम बिस लगन वाले ताकि आज आप ये समझ पाएं कि मैं क्या हूँ, मिरे लिए क्या यो प्यूप्त है अगर आप पूरा इस विडियो को देख लेते हैं तो मैं गारेंटी देता हूँ कि जीवन में खुद बाखुद आधा अस्ट्रोलोजर अपनी कुंडली के मामले में तौप स्वैम हो जाएंगे चलिए हम मैं बात करता हूँ, पार्ट बाई पार्ट विर्श लगन वाले आप क्या है आप क्या लेकर के आए हैं, किस प्रकार के जीवन में आप सफल होंगे चलिए मैं बढ़ता हूँ इस प्रकार की जानकारी के साथ सबसे पहला क्या होता है, कि दर्सको, अगर आपका जन्म के अस्थान पे, यानि जन्म कुल्ली का जन्म लगने जो होता है वहाँ पे अगर दो अंक बैठा होगा, तो आपका जन्म जो है, ब्रिसलगन में हो जाएगा जी हाँ, अब मैं आपको बताता हूँ, कि अगर आपका जन्म ब्रिसलगन में हुआ है, तो इसका सेंबल जो होता है, ये बैल होता है थोड़ा ताज़ु तो लगता होगा आपको इसका सिंबल जो होता है ये बैल होता है और बैल क्या है बैल कम अर्थ होता है कि उसमें बुद्धी थोड़ी कम होती है लेकिन कर्म करने की जो है छंताएं अत्यदिक होती है जी हाँ यानि कहते हैं आप कोलू का बैल इसका मतलब ये होता है कि कुछ भी काम उससे करा लो वो करते चला जाएगा करते चला जाएगा लेकिन जब उसे क्रोध आ जाएगा या फिर उसके कर्म छेतर में कोई बाधा उत्पन करेगा तो वो उसे मारने से भी पीछे नहीं हटता है मैं पुरुसों की बात करता हूँ बिरिश लगनवाले आप सौभाव से भावुक होते हैं दयालू होते हैं सोतंतर विचार के होते हैं बहुत सारी नेगेटिव चीजों को आप इग्नोर करते हैं आलस्टिपन के कारण बहुती सारे महत्पुन कार्यों को जो है आप छोड़ देते हैं दूसरों पे तुरंत विश्वास कर लेने के कारण हमेशा सामने वाला आपको धोखा ही देता है और इसके बाद परिवार के रिस्पॉंसिविलिटी आपके सिर पे बहुत कम समय में आ जाता है आप चाह करके भी अपने फेलिंग दूसरे को नहीं बता पाते हैं क ही कारण है कि आपको जीवन में सफलताय प्राप्त करते करते बीच में बहुत लोग ठग लिया करते हैं महिलाई अगर आपकी बात में करता हूँ आप भी दयालू होते हैं भाबुक होते हैं लेकिन आपके अंदर थोड़ी चीचड़े सौभाव निश्ची तवर पे डेव या आपको अबसब्द बोल देता है तो आपके अंदर छन भर में कोर डिवलप हो जाता है और आपके वानी से तीखी भासाएं निकल जाती हैं जो सामने वाले को बुरा लगता है मैं मानता हूँ कि आप भी तयालू होते हैं मैं मानता हूँ कि आप तुरंद दुसरों पे विश्वास कर लेते हैं मैं मानता हूँ कि आप स्वार्थी नहीं होते हैं लेकिन आपको लगता है कि अगर मैं स्वार्थ के थोड़ा स्वार्थ करके इस चीज़ को प्राप्त कर तो मेरा जीवर सफल हो जाए यह आपका सोचना गलत नहीं है सारे रुकुप से पूरू सोय अश्तरी आप काफी सुन्दर होते हैं लंबे भी होते हैं पीट कान के पास आपके पास कुछ नो तो कुछ जो है चिन या फिर तील या मसा का दाग तो सरीर में रही जाता है बाले आवस्था में निच्चे तोर प्याँ थोड़े दुखी होते हैं लेकिन जैसे जैसे आपका उम्र बढ़ता है खास करके जीवर का सबसे कर्ष्ट में इस समय आपका 20 वर्स से ले करके 28 वर्स तक रहता है इसके बाद आप जीवर के बहुत मुले सिधानतों को समझ जाते है इसके बाद जीवर के आप बहुत मुले सिधानतों के साथ छल कपट को भी समझ जाते हैं तब प्रचात आपका जीवर जो है सफल होना प्रारंब हो जाता है अगर मैं स्वास्त की बात करता हूँ तो हट पे थोड़ा पेर होना पेट की थोड़ी समस्या होना गर्दर में औ और थोड़े मोड़े दाथ की समस्या होनी आम बहुत होती है जो भी आपको थोड़ी समस्या होते हैं वो औरल औरल रूप से थोड़ा जादा होता है ऐसे मैं कह सकता हूँ कि सारी के अंदरोनी कष्ट कम होते हैं इसका मतलब ये नहीं है कि आप परसान नहीं रहते हैं अग क्योंकि बहुत ही स्वालंबी और सिधानतवादी होते है calculation of mind मैं यह नहीं बोलता कि आपके अंदर नहीं होता है फिर भी दर्सन सास्तर हो जाए hotel management हो जाए media का छेतर हो जाए, painting का छेतर हो जाए MBA या finance का छेतर में banking के छेतर में आपने सफल होते है अगर मैं बात करता हूँ तो क्या वाकई में जीवर में आप continue सफल होते चले जाते है नहीं, ऐसा नहीं हो पाता है बीच में अगर आप क्या होता है कि बहुत सारे लोगों को सहता करते हैं तो आप परवादी के लक्षन सामने आ जाते हैं अगर आप नौकरी करते हैं तो दूसरों-दूसरों को नौकरी लगवाते हैं वही आपके जो है सफलता के बीच में काटा बन जाता है वही चुब जाता है आपके मिद्ध ही आपके सबसे बड़े सत्रू होते हैं और सबसे बड़ी समस्याएं आपके साथ ये होती है कि आप जो है दब करके नहीं रहते हैं तो आपके बाते थोड़ा लोगों को बुरा लग जाता है मैरेड लाइप के अगर मैं बात करता हूँ तो पुरुस का जो मैरेड लाइप आपका जो होता है वो निक्षित तौर पे मैं ये नहीं बोलता कि खराब होता है क्योंकि आप थोड़े सांत असभाव के होते हैं मैं पुरुस की बात कर रहा हूँ तो आपका दापति जीवत त आपके मन इस्थिर नहीं रहते हैं, आप चाहते हैं कि जबरदस्ती कोई मेरा बढ़ाई करे, क्योंकि आप दिल के इतने साफ होते हैं, तो आपको लगता है कि मैंने उसके लिए ये काम किया, तो पती मेरे बढ़ाई करे, मेरे ससुराल वाले मेरे बढ़ाई करे, मेरे घर वा इसी कारण से आप थोड़े से चीचड़ा जाते हैं और कड़वे बचन जो बोल देते हैं तो कभी कभी तो डायोस तक की स्थिती उत्पन हो जाती है और बहुत सारे लोग जो है आपको इज़त भी नहीं देते हैं और बहुत सारे लोग जो है आपको जो है अपमानित भी कर देते हैं तो आप ठोड़ा डिप्रेश्ट हो जाते हैं यानि पुरुष के पिक्षाएं महिलाओं का दांपत्ती जीवन थोड़ा जो है निश्चित तौर पे कष्ट मईब होता है विश्च लगनवाले अब मैं आपकी कुंडली में कुछ ऐसे बाते बताने वाला हूं जिसे आप जाने और समझें तो आपको जीवन में निश्चित तौर पे सफलता है प्राप्त होगी यह वीडियो उन लोगों के लिए भी है जो इनसे स्टेज में अस्ट्रोलोजी कर रहे हैं यह वीडियो उन लोगों के लिए भी है जो सब कुछ जानते हुए भी सामने वाले को गलत रतंधारंग करवा देते हैं गलत अपवाय गलत जानकारी देते हैं और सामने वाले को ड़ा देते हैं यह वीडियो उन जो तीसियो के लिए भी है और यह वीडियो उन जो तीसियो के लिए भी है जो जानते हैं सब कुछ लेकिन उनको संपुर्ण जानकारी नहीं देत और कौन सग्रा जो है मेरे लिए असुप रहेगा वीडियो लंबी है पर मैं चाहता हूँ जीवन का आपका आज एक-एक इस्थिती के बारे में जनकारी दू एक-एक रोचक बातों के बारे में जनकारी दू ताकि जीवन में आप निक्चित तोर पे सफल हो चलिए मैं बात क करता हों ब्रिस लगनवाले, जब भी आपका जन्म होता है तो सुक्र जो है आपके लगनेश होते हैं पंचम हाउस के बूध्या सुक्र के बर्म मित्र यानि पंचमेश होते हैं त्रुक्रों के मालिक होते हैं और दस्वे घर का Signal जो है परमराज यानि महाराज्यों का उत पापफल देता है इसका मतलर ब्रिस लगन में खुद बखुद लगने सोने के बावजूद भी शुक्र जो है आपको थोड़ा पापफल देता है यानि जब भी आपकी कुल्ली में शुक्र की महादसा चलेगी तो आपको जीवन में धन लाब सफलता है और उनतिक तो निर्च जो है आप मांसिक तराव अस्तुरताग में पढ़ जाएंगे इसका मतलर शुक्र खुद बखुद जो है लगने सोने के बाद भी ब्रिस लगन वाले आपके लिए थोड़ा घातक होता है सनी अकेडा राज्यों काराथ होता है क्योंकि सनी कुल्ली में कर्व छेतर का मालिक ह होता है और भाग्य छेतर का मालिक होता है यही कारण है कि सनी खुद बखुद राज्यों होता है यही कारण है कि जीवन के इनिश्च स्टेज पे 20 वर्स, 22 वर्स, 25 वर्स तक जो है आप अपने परिवार पे निर्भर रहते हैं लेकिन जैसे ही आपको यह रिलाइज होता है कि मुझे लाइफ में आगे बढ़ना है तो आप जो है धीरे धीरे खुद बखुद बुद्धी आपके अंदर डेवलप होती है और जीवन में आप आगे बढ़ना चालू कर जाते हैं परन्तु अगर आपका सनी कुली में अश्टम हाउस या 12 हाउथ में बैठ जाता है तो इसकी महादसा में आपको धन कवय कर्च संपती मेहानी और केस मुकदमा से रिलेटेट पिता से मतबेद और नौकरी में और बैपार में और भाग्वनती में बाधाएं उत्पन होने लगती हैं यानि अगर आपका ब्रिश लगन में सनी अस्टम और 12 भाव में है तो आप न मारगी भी है तो निलम का सब्चेचूट यानि उसका ब्लू वजर्मनी ब्लू जर्गॉन नीली या फिर जो है एमेठिस या फिर जो है आप लाजवर्थ निक्षित तोर पे धारन कर सकते हैं आप देखिए क्या होता है कि ग्रिस लगन में सबसे ज़्यादा आपके कुर्ल देता है यही कारण है कि बिरस्पती के महादसा में आप विदे स्यात्रा करेंगे बिरस्पती के महादसा में आपके अंदर पेसेंस आएगा बिरस्पती के महादसा में आपको धनकी प्राप्ती होगी बिरस्पती के महादसा में आप जो है परिवार के जिम्मेवारी को केट करो गले करो थाइरॉयट कभी सामना को करना पड़ता है यहीरारक यह कारत्भ है कि ब्रистपति आ lly में आयe का मालिक होने कि बास्थ मैं असुपざ是我 भी लाता है याने जब भीकेली का महाधासा चलता है ब्र 92 तो आम को इस चीज से बच करके रहने अम मैं बात करता हूं कि सुक्र आपके कुडली में सिक्स्थ हाउस मैंने बताया कि होने का बाद भी कभी-कभी असुप फल ही देता है आप देखिए चद्रमा आपके कुडली में हमेशा असुप फल ही देगा यही कारण है कि बिरिसलगन वाले आपको लोग अराम से बेखूब बनाते हैं और यही कारण है कि बहुत सारे लोग जो है तुरंत जो है क्रोधित हो जाते हैं तुरंत जो है पिनक जाते हैं यही रीजन है कि अगर आपके कुडली में चंद्रमा 6th house, 12th house में या फिस सब्तम house में बेड़ आते हैं क्योंकि सब्तम house में ब्रिस लगने में चंद्रमा नीच का होता है तो आप मासिक तनाव, डिप्रेसन और परिवार इस्तदार से मतभेद माता के घर तरब से यानि माइका के तरब से भी आपको जीवन में कोई सपोर्ट नहीं मिलता है तो आपको लगता है कि मेरे घर वाले भी मेरे सपोर्टर नहीं है जनरली ये ऐसा चंद्रमा नहीं होने पे भी फल देखा गया है और आप तुरत दूसरों पे भी स्वास करते हैं वो इस्तिरी हो ये पूरुसों और जीवन में गलतिया करना आप प्रारंब कर देते हैं इसके बाद फिर जो है अब देखिए कि सनी क्यूंकि अकेला राजयो कारक है ये कहीं पे भी बैठेगा तो आपको धनना आप भागोनती तो कराएगा वो बात अलग है कि असुव अस्थान पे बैठने पे उस असुव अस्थान का भी जो है वो कुछ नो तो कुछ फल देगा लेकिन सनी के साथ जो भी ग्रह बैठेगा ब्रिस लगन में आपके लिए राजयो कारक रहेगा यानि उसके परभाव को बढ़ा देता है क्या वाकई में जो है ये असुव फल तो नहीं दे रहा है आप मैं बात करता हूँ कि सूर्य बूद और सरी जो होते हैं आपके कुडली में राजयो कारक होते है कभी कभी मैंने देखा है विरिस लगन वाले आपकी कुडली में सूर्य 6th house में 8 house में अगर विराज मान होता है तो आपको संपती के हानी करवाता है और आपको जो है माता का मातरी पक्च से और मतभेद कराता है और आपको सीर दर्द और बहुत ज़्यादा मान सिकता राओ देता है अगर विरिस लगन वाले विकते अगर आपके सूर्य कुली में सब्तम और सश्ठ house और अश्टम house में अगर विराज मान है तो आपको ये क्या करेगा कि भ्यंकर जो है संपती में नुकसान देगा और आपकी सारे property बिक जाएंगे यानि अगर आपकी कुली में सूर्य सश्ठ house और अश्टम और सिक्स और अइट house में है तो आप साउधान हो जाए जानकारी आप ले सकते हैं अब देखिए क्या है कि बुध आपकी कुली में अकेला राजियो का रख है बुध अगर आपकी कुली में अस्टम और द्वादस को छोड़ करके और आई अस्थान को छोड़ करके कहीं भी बैठता है तो जबर्दस्त धन की प्राप्ति कराएगा लेकिन अगर आपकी कुल्ली में अस्ट्यम और द्वादस और आई अस्थानें 12 और निच्च का बूद बैठता है तो संतान के कारण कर्ष्ट विदेश यातरा में बादा और नौकरी में आसफलता दे देगा अगर इसका उपाय चाहते हैं समाधान चाहते हैं तो मैं निक्चित तोर पे आप मेरे से संपर्ख कर सकते हैं मैं आपको इसका उपाय बताऊंगा अब मैं बात करता हूँ कि मंगल और सनी जहां भी बैठ जाएंगे आपके कुल्ली में असूप फल देंगे थोड़ी देर पहले मैंने बताया थे कि कुछ ग्रा ऐसे होते हैं जो साथ में बैठने पैसूप फल देंगे तो आपके कुल्ली में मंगल और सनी कहें भी बैठ जाएंगे बिरिसलगन वाले तो ये बहुत ही भ्यंकर असूप फल देंगे आपके अनेतिक सम्मंद अस्थापीत करतेगा और आप जो है एक दिन भी बिना साथिक सम्मंद बनाएं नहीं रह पाएंगे और ये एक बरवादी का कारण होता है क्योंकि इसके चक्कर में आप बहुत सारे अनेतिक सम्मंद बना लेते हैं इसलिए अगर पुंड़ी में ये योग है तो आप कोसिस करें इस प्रकार के हैबिट से बचने का आप देखिए क्या है कि अभी तक कुछ गरोगी स्थिति के मैंने बारे में बात किया जो इस स्थिति में रहने पर आपको सुप फल देंगे असुप फल देंगे आप मैं बात करता हूँ कि सुकरवार सनी वरा रवी वर आपके लिए सबसे सुप होता है इसके बात फिर जो है आप लक्षमी जी का माता संतोसी का जितना जादा से जादा पूजा करेंगे उतना आपके लिए लाबकारी रहेगा अगर आपका जर्म ब्रीस लगन में है तो सुकरवार के दिन आप नौन बेज का सेवन करना बंद करते और इसके बात पांच अच्छे अंका आपका सूप होता है मित्र लगन मकर और कुम लगन वाले बेक्तियों मकर या कुम रासी वाले बेक्तियों से आपका तालमिल काफी अच्छा रहेगा तुला रासी वाले से भी आपका तालमिल जो है काफी अच्छा रहेगा लेकिन मिथुन और सिंग लगन वाले थोड़ा आपको धोखा दे सकते हैं इसके अलावा जो है सिंग धनू और मिन रासी वालों से हमेशा आपको नुक्सान या लगन वालों से हमेशा नुक्सान का सामना करना पड़ेगा और आपके कारण अम मैं बताता हूँ कि आपके लिए क्या वाकई में सूब रदन तो आपके लिए वाकई में जो है पन्ना, हीरा और निलम आपके लिए अत्यधिक सूब होता है ये हमेशा याद रखे अगर विजस्पत्ती की कंडिसन कुंडली में अच्छी है तो सफेट पुकराज पहने से विजस्यात्रा और नौकरी में सफलता और धन की प्राप्ति जवरदस्त होने लगती है ये लोजिकल बात है परन्तु मैं चाहूंगा कि इसके लिए आप अपनी जनम पत्रिका हमेशा दिखवाल कहीं उबाय करे अब बताता हूं कि जिन्दगी में कुछ ऐसे बाद जीवन में 24, 27, 29, 31, 33 और इसके बाद फिर 34, 35, 36 और 42 और 44 वर्स जो होता है आपके लिए ये आपके लिए लाबकारी होता है लेकिन बाकी जो इसके बीच के साल होते हैं वो आपके लिए नुकसान दायक होते हैं अब मैं आपको बताता हूं कि जीवन में अगर आपको सफल होना है तो सबसे पहला क्या-क्या उपाए आपको करना चाहिए ये बहुत ही महत्तपुर्ण है सबसे पहला आप अपने अलस्यपन को त्याग दे पूरुस की बात में कर रहा हूं अगर आप किसी काम को सोचे मुझे ये काम करना है ताप उसे छन भर में करें तो आप जीवन में सफलों को बैबार हो या नौकरी पेसा हो इस्तिरियां जो है इसमें थोड़े परांगर तो होती है इसके बाद फिर जो है किसी का भी अनू किसी भी बात को अनसुना मत करिए अगर कोई कुछ बोलता है तो उस काम को कर दे और किसी से बहस मत किया किजिए किसी से तर्क मत किया किजिए क्योंकि तर्क करेंगे तो आप बेव को बन जाएंगे क्योंकि आप के अंदर छल का पटनी होता है और आप जो भी बेट के अंदर मन के अंदर रहेगा आप सामने वाले के सामने प्रस्तुत करतेंगे तो उसको बुरा लग जाया, कोई जरूरी नहीं है कि सभी लोगों को सभी चीज परसंद करे अच्छा रखे इसके बार बीना बात दो का, यानि बीना लोजिक का किसी से कोई बात मत किया किजिए सांत रहे, दूसरों पे विश्वास ना करे, अपने बारे में ज़्यादा सोचे और बुरा वक्त में मन को सांत रखे, इस्थिर रखे, क्योंकि आपका दिन सुधरेगा, आपका समय सुधरेगा इसी बात को ले करके भगवान पे विश्वास रखे बिसनगन वाले, आज मैंने आपकी जीवन की 60% जो बाधाएं होती हैं और जो लाभकारी ग्रा होते हैं, सभी के वारे में बताया मैंने क्या बोला है, मैंने परंठाना है, कि जो 30 के छेतर में मैं हमेशा वो जानकारी आपको दूँगा जिससे आप हमेशा सहमत रहें और अपने आपको समझें आप मैं बात करता हूँ कि क्या वाक्य में बिसनगन के लोग जीवन में सफन होते हैं निश्चित तोर पर सफन होते हैं, पर मन को सांथ रखना पड़ता है इसके अलावा गर आपकी जीवन में कोई भी बाधाय उत्पन होती हैं तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं संपर्क सुत्र नंबर नीचे फ्लैस हो रहा है आप मेरे से अप्वाइनमेट ले करके हस्त रेखा, जनम कुड़ी, वास्तू या घर बनाते हैं तो वास्तू का नसार नक्सा के लिए संपर्क कर सकते हैं